हेलो दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ US tax information कैसे भरते हैं, उसका सही तरीका क्या है, किस तरीके से आप US tax information सही तरीके से भर सकते हो। दोस्तों यूट्यूब चैनल से पैसे कमाने के लिए सबसे पहले आपको यूट्यूब चैनल मोनेटाइज करना पड़ता है, आपको आइडेंटिटी वेरिफिकेशन करना पड़ता है, एड्रेस वेरिफिकेशन करना पड़ता है। उसके बाद आपका जब चैनल मोनेटाइज होता है, आपके चैनल के अंदर, आपके adsense के अंदर जब 10 से 15 डॉलर हो जाते हैं तो आपको यूट्यूब के तरफ से एक us tax information भरने के लिए एक ऑप्शन देता है। जब तक वो आप नहीं करते तब तक आपका जो है पेमेंट होल्ड हो जाता है। आपको लिख कर आता है your payment is hold. YouTube का पेमेंट आपको नहीं मिल सकता जब तक आप US tax information नहीं भरोगे। दोस्तों ये आपको आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि us tax information आखिर भरते कैसे है, उसका सही तरीका क्या है, किस तरीके से भरोगे ताकि जो है आपका पेमेंट जो है टाइम से टाइम आ जाए। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं और आपको दिखाते हैं किस तरीके से US tax information भरते हैं। बिल्कुल सही तरीका आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं, तो वीडियो को कंप्लीट देखना। तो चलो वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। सो दोस्तों अगर आपका भी ये प्रॉब्लम आ रहा है your YouTube payment are on hold, ठीक है, तो दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ किस तरीके से इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हो us tax information भर के। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे देख सकते हो ये यूट्यूब का adsense फॉर youtube यहाँ पे दिखा रहा है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, सिंपल यहाँ पे एक्शन पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे एक्शन पे क्लिक करोगे और यहाँ पे देख सकते हो your tax form has been expire. तो दोस्तों ये हुआ क्या था कि हमारा जो टैक्स इन्फॉर्मेशन मैंने भरा था उसमें कुछ गलती की वजह से ये प्रॉब्लम आ चुका। तो दोस्तों फिर से हम दोबारा से टैक्स इन्फॉर्मेशन भरेंगे और इसका प्रॉब्लम सॉल्व करेंगे। तो टैक्स इन्फॉर्मेशन भरने का जो तरीका है वो बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हो सबसे पहले क्या करना है, सबमिट न्यू पे क्लिक करना है। जैसे यहाँ पे सबमिट न्यू पे क्लिक करोगे स्टार्ट ए न्यू फॉर्म पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पे स्टार्ट फॉर्म पे फिर से क्लिक करना है। अब दोस्तों यहाँ पे दूसरा एक लिंक खुलेगा और यहाँ पे आपको पासवर्ड मांगेगा उस ईमेल आईडी का। तो यहाँ पे आपको पासवर्ड फिल करके नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। जैसे यहाँ पे नेक्स्ट करोगे तो आपको ये असाइन हो जाएगा, ठीक है। असाइन होने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा यस सर्च करेगा। अब दोस्तों यहाँ पे जो टैक्स इन्फॉर्मेशन भरने का जो है प्रोसेस यहाँ पे शुरू हो जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले आपको यहाँ पे इंडिविजुअल आपको कर देना है, ठीक है, इंडिविजुअल और नेक्स्ट कर देना है, ठीक है, इंडिविजुअल नेक्स्ट। उसके बाद यहाँ पे नो पे सेलेक्ट कर देना है, फिर नेक्स्ट कर देना है और यहाँ पे आपको यस कर देना है, यहाँ पे स्टार्ट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ, जिस तरीके से टिक लगा रहा हूँ उसी तरीके से आपको भी टिक लगाना है। जो आपको मैं बता रहा हूँ वही आपको सेम प्रोसेस करना है। तो दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस ले रहा है, वेट करना है। सो फाइनली दोस्तों यहाँ पे ये प्रोसेस ले चुका है। अब दोस्तों यहाँ पे डी ए और यहाँ पे कंट्री का आप यहाँ पे पूछ रहा है, तो आपको कंट्री आपको सिलेक्ट करना है जिस भी कंट्री से आप हो, ठीक है। तो यहाँ पे हम इंडिया सेलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ पे दोस्तों इंडिया हमने सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ दोस्तों फ्रंटीन में आपको क्या करना है, आपको यहाँ पे अपना पैन कार्ड का जो है आपको डाल देना है, ठीक है। पैन कार्ड का जो नंबर होता है उसको आपको यहाँ पे डालना है। तो फाइनली हम यहाँ पे पैन कार्ड का नंबर डाल देते हैं और यहाँ पे ब्लर कर देंगे सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए। सो फाइनली दोस्तों यहाँ पे हमने जो यहाँ पे अपना जो है फोर के अंदर और यहाँ पे ये पैन कार्ड का जो है नंबर लिंक कर दिया है, यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे एड्रेस पे आपको टिक लगा देना है और यहाँ पे टिक लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ये सब कुछ रेडी हो चुका है। उसके बाद यहाँ पे स्टेट, यहाँ पे जो भी डालना है आप स्टेट डाल दो। स्टेट हमारा है जो डाल देते हैं, आपको भी अपना स्टेट डाल देना है। सब कुछ यहाँ पे ओके कर देंगे। यहाँ पे देख सकते हो सब कुछ बी ए टू जेड हमारा जो भर चुका है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पे करना क्या है, कुछ नहीं, आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे आपको सिंपल आपको क्लिक कर देना है, उसके बाद नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा प्रोसेस लेता है। प्रोसेस लेने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे यस कर देना है। यहाँ पे territory you are claiming reduce rate without hold on territory, तो यहाँ पे आपको यस कर देना है और यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे आपको इंडिया सेलेक्ट कर देना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे इंडिया अपना सेलेक्ट कर देंगे। यहाँ पे आपको सर्विस पे जाना है और यहाँ पे आर्टिकल सेवन एंड यहाँ पे जीरो, फिर यहाँ पे क्लिक कर देना है, फिर यहाँ पे मोशन पे क्लिक करना है और ये वाला सेलेक्ट कर देना है। आपको जो मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ वही आपको सेलेक्ट करना है, ठीक है। आपको यहाँ पे सेलेक्ट करते जाना है, बस यहाँ पे आपको टिक लगाना है, नेक्स्ट कर देना है। टिक लगाने के बाद यहाँ पे दोस्तों नेक्स्ट कर देना है। नेक्स्ट करने के बाद आपको दोस्तों यहाँ पे थोड़ा सा टाइम ले सकता है। अब दोस्तों यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ पे बोल रहा है तो आपको यहाँ पे has a individual tax identity, यहाँ पे आपको क्या करना है, यस आपको क्लिक कर देना है, यहाँ पे यस कर देना है, ठीक है। आप यहाँ पे दोस्तों यस कर देना है, डॉक्यूमेंट बाय पोस्ट, और यहाँ पे नेक्स्ट कर देना है। अब यहाँ पे कंफर्म कर देना है और नेक्स्ट कर देना है। जैसे यहाँ पे नेक्स्ट करोगे दोस्तों यहाँ पे आपको टिक लगाना है और टिक लगाने के बाद यहाँ पे भी टिक लगा देना है और दोस्तों यहाँ पे टिक आपको नहीं लगाना है, यहाँ पे आपको यस कर देना है। Yes I am the person name of tax identity section signing the form, ठीक है। तो यहाँ पे आपको कर देना है। यहाँ पे आपको जो है फुल नेम डाल देना है, ठीक है। तो यहाँ पे हम फुल नेम डाल देते हैं। तो आपको यहाँ पे फुल नेम डाल के सबमिट क्लिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे सबमिट पे क्लिक करोगे तो आपका ये जो है टैक्स इन्फॉर्मेशन भर भर जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ पे आपको चले जाना है। सो फाइनली दोस्तों यहाँ पे देख सकते हो ये अप्रूव टू मतलब जस्ट मिनट के अंदर अप्रूव यहाँ पे हो चुका है। अब दोस्तों आपको टैक्स इन्फॉर्मेशन भर के रेडी हो चुका है। तो दोस्तों आप इस तरीके से टैक्स इन्फॉर्मेशन भर के और अप्रूव कर सकते हो। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना और दोस्तों मेरे चैनल पे आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर देना ताकि जो भी वीडियो मैं अपलोड करूँ उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए। तो चलिए मिलते हैं अगले नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।